दोस्तों स्वागत है आप सभी का ADY Tech पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप थ्री बेस्ट VPNs जो आप फोन्स के साथ यूज़ कर सकते हो अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन में या फिर आईफोन में इस्तेमाल कर सकते हो। इससे पहले इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि VPN का इस्तेमाल करना क्यों ज़रूरी है या फिर क्यों ज़रूरी नहीं है अगर आप एक आम यूज़र हो तो। सो गाइस, जानने और समझने को बहुत कुछ है इस वीडियो में। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप नए हो, नीचे लाल रंग का बटन दिख रहा होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे कर दो ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीरज, आप देख रहे हैं ADY Tech। आइए जानते हैं। दोस्तों VPNs के बारे में कई लोगों को नहीं पता, जिनको पता है वो अच्छी बात है, जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता दूं, VPN का मतलब होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। ये एक ऐसा नेटवर्क सिस्टम है जहां पे आप कनेक्ट करते हो तो आपकी जो प्रेजेंस है ऑनलाइन लगभग गायब हो जाती है। एक डुप्लीकेट रूट से आप इंटरनेट को एक्सेस करते हो और सिक्योर तरीके से आप इंटरनेट को सर्फ करके वहां से बाहर निकल जाते हो। यहाँ पे आपकी डेटा, आपकी हरकतें सब कुछ सेफ रहती है। जो भी कुछ आप करना चाहो वो सब सेफ रहता है, किसी को कुछ पता नहीं लगता। वहीं अगर आपके मन में यह सवाल आता है कि क्या VPN इलीगल है या लीगल, तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि इंडिया में VPN पूरी तरह लीगल है, लेकिन जो चीज़ें इलीगल है VPN के बिना वो VPN के साथ भी इलीगल रहता है, ये आप खाली ध्यान रखना। दूसरा सबसे ज़रूरी सवाल कि हम VPN को यूज़ क्यों करते हैं या बाकी लोग VPN को यूज़ क्यों करते हैं। एक्चुअली में VPN को यूज़ करने का एक सिंगल मोटिव यही होता है कि वो ऑनलाइन अपनी प्रेजेंस को ना के बराबर रखे या एकदम रखे ही ना, मतलब दूसरे को पता ना लगे कि आप ऑनलाइन हो। ये कैसे पता लगता है, कैसे किसी को पता लगेगा कि आप ऑनलाइन हो? क्या ये फेसबुक की तरह काम करता है? नहीं, मैं फेसबुक की या फिर किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की बात नहीं कर रहा जहां पे आपको एक ग्रीन टिक या ग्रीन डॉट देखने को मिलता है अगर आपके फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में से कोई ऑनलाइन है तो। यहां पे मैं बात कर रहा हूं आपकी ऑनलाइन प्रेजेंस की। जैसे आपका सर्विस प्रोवाइडर हो गया, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, आपका टेलीकॉम ऑपरेटर हो गया, या फिर आप जिस देश में रह रहे हो वहां की गवर्नमेंट हो गई, कोई सिक्योरिटी एजेंसी हो गई, या फिर कोई हैकर हो गया जो आप तक पहुंचना चाहता है या फिर आप जैसे बहुत सारे लोगों तक पहुंचना चाहता है। उनसे बचने के लिए लोग VPN का यूज करते हैं। मेनली जर्नलिस्ट और एक्टिविस्ट के केस में आप VPN का नाम सुनते हो आमतौर पे, लेकिन आज के तारीख में ऑनलाइन यूसेज इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि लोग भी कई कारणों के कारण VPNs का यूज़ करते हैं। हमने हाल ही के दिनों में PUBG के केस में ऐसा देखा था कि लोग VPN एक्सेस करके PUBG खेल रहे हैं और आज भी आप स्ट्रीम देख ही रहे होंगे। तो इन सब कारणों के लिए हमें VPNs का इस्तेमाल करना पड़ता है। VPNs का यूज़ करना पूरी तरह इलीगल नहीं है, बिल्कुल लीगल है, आप VPNs का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन बार बार वही बात बता रहा हूं कि जो चीज़ VPN के बिना इलीगल है वो VPN के साथ भी इलीगल रहता है। VPN के केस में ऐसा ये है कि आपको ट्रेस नहीं किया जा सकता। VPN को लोग इसीलिए यूज करते हैं कि आपकी आईपी एड्रेस एकदम हाइड हो जाती है और VPN, जिस भी VPN को आप यूज़ कर रहे हो वहां से एक डुप्लीकेट आईपी एड्रेस यूज़ होती है जो आपको पूरे इंटरनेट पे सर्व करने की सहूलियत देती है और आपको कोई ट्रेस नहीं कर सकता। मज़ेदार बात VPN की यही है, आपको ट्रेस करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है VPN के साथ। यहाँ पे तीसरा सवाल, चलो ठीक है मैंने VPN लगा भी लिया, खुद को प्रोटेक्ट कर भी लिया, अगर मैं ये सब कर लेता हूं और फिर मैं यूज नहीं कर पाऊं ऐसे कुछ ऐप जो मैं रेगुलर बेसिस पे यूज करता हूं, तो फिर VPN लगाने का फायदा क्या है? यहां पे मैं क्लियर करना चाहूंगा, कुछ ऐसे ऐप हैं जैसे नेटफ्लिक्स है, अमेजॉन प्राइम है, वो टिट फॉर टैट का गेम चलता रहता है VPN service प्रोवाइडर्स के बीच में और ये जो अमेजॉन OTT प्लेटफॉर्म्स है इनके बीच में। कैसे VPN बहुत जल्द अपने आप को अपडेट करता रहता है कि आप उन प्लेटफॉर्म्स को एक्सेस कर सको VPN के माध्यम से, और वो प्लेटफॉर्म VPNs को ब्लॉक करते रहते हैं और for obvious reasons you know that. यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगा कुछ बेसिक प्लेटफॉर्म की, जैसे गूगल हुआ, यूट्यूब हुआ, यूट्यूब पे जो आप वीडियो देख रहे हो, ऐसे केस में VPNs आप कोई भी लगा लो, आप आराम से ऐसे नॉर्मल वेबसाइट्स एक्सेस कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। VPN लगाने के साथ एक चीज होता है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, आपकी इंटरनेट स्पीड स्लो हो जाती है। ऑब्वियस सी बात है, सिक्योरिटी की कुछ तो कीमत होगी। यहाँ पे VPN को पे करने के अलावा यही एक चीज़ है जो VPN के साथ थोड़ा आज के तारीख में कम है, बिकॉज बहुत ज़्यादा सर्वर फ्लक्चुएट होता है, कई जगह से सर्वर बाउंस हो रहे होते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत इशू होता है। आमतौर पे ज़्यादातर जो अच्छे VPN हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे वो स्टेबल कनेक्शन आपको मुहैया कराते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात एट द एंड, इन सबको अगर एक तरफ रखें तो फ्री VPNs आप यूज़ मत करो। फ्री VPNs में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। फ्री VPNs के साथ आप जो भी कुछ कर रहे हो इंटरनेट पे वो आपके सर्विस प्रोवाइडर को तो पता नहीं लग रहा है, लेकिन VPN जो आपको मुहैया करा रहा है, VPN service जो आपको मुहैया करा रही है, जो कंपनी, जो ऐप, वो आपके पूरे डेटा को एक लॉग में एंटर करके रखती है और वो सेल किया जाता है मार्केट में फॉर एडवर्टीजमेंट। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपके कार्ड के पिन से लेके आपके ईमेल एड्रेस के पासवर्ड तक सबको स्टोर करके रखा जा सकता है। रखा जाता है ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, रखा जा सकता है। तो फ्री VPNs के केस में मैं थोड़ा सा अलर्ट रहने आपको कहूंगा। नॉर्मल सर्फिंग के लिए आप यूज कर सकते हो और लोग यूज करते भी हैं, इसमें बोलने वाली क्या बात है। दोस्तों अब आते हैं अपने टॉप थ्री VPNs के लिस्ट पे। पहला जो VPN है वो है nord VPN। इसके बारे में आप में से सभी ने लगभग सुना होगा जो भी ऑनलाइन थोड़ा बहुत एक्टिव है। nord VPN बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है एडवर्टीजमेंट के रूप में, तो आपने कभी ना कभी इसका नाम सुना होगा। इसको आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से। इसकी सब्सक्रिप्शन थोड़ी प्राइजी है, इसकी सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ती है, ये VPN फ्री नहीं है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसके कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स की, तो ये VPN आपको बढ़िया गार्ड मुहैया कराता है, मल्टीपल कनेक्शंस आपको मुहैया कराता है और इस VPN के थ्रू आप आराम से इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो बिना किसी बहुत ज्यादा लेटेंसी के। ऑब्वियसली बात है ये पेड VPN है तो आपको अच्छी सर्विस मिलती है इसमें।
यहाँ पे इसकी जो सबसे अच्छी खासियत है वो ये कि यहाँ पे लोकेशन बाउंस होता रहता है, तो ये एक बहुत ज़्यादा सिक्योर और सेफ इंटरनेट आपको मुहैया कराएगा। सबसे ज़रूरी बात, इजी टू यूज़ है, बहुत ज़्यादा आपको टेक सेवी होने की ज़रूरत नहीं है। इंटरफेस बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप इसको डाउनलोड करते ही समझ जाओगे। अब बढ़ते हैं दूसरे नंबर पे। नंबर टू पे है proton VPN. इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ये फ्री सब्सक्रिप्शन भी ऑफर करता है। ट्रायल रन के तौर पे आप इसे बहुत ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल करके देख सकते हो, फिर आप इसका सब्सक्रिप्शन लो, कोई इशू वाली बात नहीं है। यहाँ पे इसके प्लान्स लो कॉस्ट पे आते हैं कंपैरेटिवली जो भी आप VPNs देखोगे मार्केट में। तो इसके लिए एक एडवांटेज ये है कि अगर आप इसको डाउनलोड करके यूज करते हो तो आपको जो प्राइस पड़ेगा VPN को देने का वो बहुत ज़्यादा कम लगेगा, कंपैरेटिवली कम लगेगा। यह अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके लिए ज़्यादा क्या है और कम क्या है, ये पर्सनल चॉइस होती है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस VPN की कुछ खूबियों की, तो, तो इसकी जो सबसे बड़ी फोकस है वो प्राइवेसी को लेके है। यहाँ पे आपके डेटास को स्टोर नहीं किया जाता, ना ही वो देखता है ना ही स्टोर करता है। आप एकदम निश्चिंत होके इस VPN के थ्रू अपनी कम्युनिकेशन कर सकते हो। आप इंटरनेट पे जो भी करना चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे आपको चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। फिजिकल सिक्योरिटी में भी proton VPN का खासा जोर रहता है। आपको पता होगा प्रोटॉन मेल सबसे ज़्यादा सेफ माना जाता है मेलिंग इंडस्ट्री में। अगर आपको मेल यूज़ करना है ईमेल, तो आमतौर पे आप जीमेल यूज करते हो, लेकिन सिक्योर मेल के लिए प्रोटॉन मेल लोग यूज करते हैं ऑल ओवर द ग्लोब. और प्रोटॉन मेल का ही एक प्रोडक्ट है proton VPN. और proton VPN के साथ आपको ऑब्वियसली बात है प्रोटॉन मेल के कुछ फंक्शंस भी मिलते हैं सेम सब्सक्रिप्शन के साथ। दोस्तों अब आते हैं अपने आखिरी VPN पे। आखिरी नंबर पे है norton VPN. Norton VPN के अपनी कुछ कमियां हैं, मैं ये नहीं कहूंगा कि ये सबसे बेस्ट है, पर टॉप थ्री में रहने लायक जरूर है। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके कुछ फीचर्स की, तो ये आपको बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में मिलता है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। एक नोटॉन का इकोसिस्टम रहता है जो आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट करेगा, चाहे फोन में हो चाहे कंप्यूटर में, आप दोनों ही जगह इसको यूज कर सकते हो। प्रीमियम इसके बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, प्रोटेक्शन ये सेम मुहैया कराता है। लेकिन यहाँ पे जो इसकी डिसएडवांटेज है वो ये कि आप टोरेंट बिट या बिट टोरेंट इसको आप एक्सेस नहीं कर सकते। बहुत सारे साइट्स है जो एक्सेस नहीं कर सकते। यहाँ पे लॉस को लेकर नोटन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहता है, तो ये हो सकता है कुछ लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो। अदरवाइज सिक्योरिटी के लिहाज से ये बहुत ज़्यादा सेफ है, इसमें कोई इशू नहीं है। दोस्तों यहाँ पे मैंने इन तीनों ही VPNs के प्लान्स के बारे में नहीं बताया, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये वीडियो उनके प्लान्स के बारे में नहीं है। यहाँ पे अगर मैं एक ओवरऑल आइडिया आपको दूं कि इनके प्लान्स कितने कॉस्टली पड़ेंगे, तो अगर आप एकदम एग्जैक्ट एक साल के लिए इसकी सब्सक्रिप्शन लेते हो इन तीनों में से किसी की भी, तो ऑन एन एवरेज ढाई डॉलर से डेढ़ डॉलर के आसपास आपको कॉस्ट पड़ेगी पर मंथ, ढाई से डेढ़ डॉलर पर मंथ, राइट।
यहाँ पे कुछ ऐसे VPN है जो प्रीमियम फीचर्स भी देते हैं, तो उस केस में आपको पाँच डॉलर तक भी पे करना पड़ सकता है। बट ऑब्वियस सी बात है, ये जो आप पे कर रहे हो ये अपने सिक्योरिटी के लिए पे कर रहे हो, प्राइवेसी को प्रोटेक्ट रखने के लिए पे कर रहे हो। और मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि आज के तारीख में इंटरनेट पे प्राइवेसी किस तरह से ख़त्म किया जा रहा है। और दोस्तों एट द एंड यहाँ तक अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो यहाँ पे मैं बोनस टिप के लिए एक VPN सजेस्ट करना चाहूँगा, turbo VPN। स्मार्टफोन के केस में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ये एक free VPN है, पर यहीं पे मैं एक आपको अलार्म वार्निंग भी देना चाहूँगा। आप ये turbo VPN का इस्तेमाल करके पेमेंट वगैरह मत करना, सर्फिंग करने को आप कर सकते हो, ज़्यादा सेफ रहेगा। और ये एक free VPN है, आप इसको जब चाहो यूज़ कर सकते हो, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सेफ रहना। सर्फिंग के लिए इसको बिंदास तरीके से आप यूज़ कर सकते हो, सर्फिंग गेमिंग के लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, turbo VPN आप आराम से यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, ये थी पूरी डिटेल टॉप थ्री VPNs के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, नॉलेजफुल लगा होगा तो प्लीज़ यार वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट करो, अपना प्यारा सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखो। जल्दी से हम क्रॉस करेंगे 5000 सब्सक्राइबर को। मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।